शादी के इतने साल हो गए, फैमिली प्लान कब करोगी, क्या कर रही हो तुम, ऐसी बातें मुझे सुनने को मिलती थी। मैंने ये सोचा कि क्या मैं सही कर रही हूँ, ऐसा तो नहीं कि कहीं मैंने अपने लिए कांटों का ताज चुन लिया है। और इस स्टेज पर आ गई थी कि अगर मैं अब क्विट करती तो मैं ना घर की रह जाती और ना घाट की। मैंने मोबाइल में जब खुद लिंक ओपन करना चाहिए तो मेरे हाथ इतने कांप रहे थे कि मुझसे लिंक भी ओपन नहीं हुई रिजल्ट की। मैंने अपना पूरा फ्रस्ट्रेशन उस दिन रो रो कर निकाला और मेरा हर एक जो घाव था वो उस खूबसूरत मल्लम से भर गया। जी हाँ, क्योंकि अब एक बहू, एक बहू Deputy Collector बनी थी। जब एक लड़की की शादी होती है तो उसके लिए उसके पति, उसके सास ससुर और आगे जाकर उसके बच्चे ही उसका पूरा संसार होते हैं। अपने सपनों को भी वो अपने बच्चों के माध्यम से ही पूरा करती है। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसी लड़की की कहानी सुनाने जा रही हूँ जिसने पारिवारिक जिम्मेदारियों को निभाते हुए अपने सपनों को पूरा किया है। नमस्कार, मेरा नाम simmi yadav है और मेरा चयन मध्य प्रदेश राज्य प्रशासनिक सेवा में लगातार दो बार Deputy Collector के पद पर हुआ है। मेरी कहानी दूसरी लड़कियों से थोड़ी अलग है क्योंकि मैंने इस परीक्षा की तैयारी के बारे में सोचा अपनी शादी के बाद। बस यहीं से मेरा संघर्ष चालू हुआ। हालांकि मैं कुछ करना तो बहुत पहले से चाहती थी क्योंकि अपनी मम्मी को मैंने 40 साल की उम्र में व्यापम की परीक्षा पास करके एक पर्यवेक्षक के पद पर नियुक्त होते देखा था। बस मुझे वहीं से सीख मिली कि अब मुझे भी आगे कुछ करना है। लेकिन जिस परिवार में मेरी शादी हुई थी वहाँ पर बहुओं को बाहर घर से निकलने की इतनी अनुमति नहीं थी। दरअसल हमारे समाज में जब एक नई नवेली बहू घर में आती है तो वो घर की चौखट में ही रहती है। लेकिन हमारे परिवार में मैं पहली ऐसी बहू थी जिसने घर की चौखट के बाहर जाने के बारे में सोचा था। मुझे पूरा एक साल लग गया था अपने घर वालों को ये बात बताने में, क्योंकि मेरे मन में डर था कि जवाब हाँ आएगा या ना आएगा। फिर भी मैंने हिम्मत करके कैसे तैसे अपने हस्बैंड को बोला कि मुझे एमपीपीएससी की तैयारी करनी है। उन्होंने मुझसे कहा कि तुम्हें क्या ज़रूरत है, हम हैं तो सही करने के लिए, तुम बताओ तुम्हें क्या चाहिए। तो मैंने उनसे ये कहा कि मुझे कुछ चाहिए नहीं, लेकिन मेरी इच्छा है, मैं भी कुछ करना चाहती हूँ। दरअसल जब मेरे हस्बैंड भी स्ट्रगल फेस में ही थे, हमारा खुद का घर हमें बनाना था और अपनी लाइफ को हमें सेटल करना था, तो मेरे हस्बैंड के हार्डवर्क को देखते हुए भी मुझे प्रेरणा मिली और जहन में हमेशा से था कि लाइफ में कुछ तो अच्छा करना है, कुछ तो अच्छा करना है।
पूरी दारमदारी मेरे हस्बैंड के ऊपर थी कि कैसे घर के बड़े बूढ़ों को मनाया जाए कि घर की बहू है, शादी का एक साल हुआ है और कैसे बाहर जाएगी, कैसे तैयारी करेगी, क्योंकि ये जो परीक्षा है ना, ये बहुत लंबी चलती है और इसके लिए बहुत तैयारी करना पड़ती है। एक दिन मैंने अपने हस्बैंड के पैरों को पकड़ लिया और उनसे बोला कि प्लीज़ प्लीज़ कैसे भी करके मुझे एक मौका दीजिए। वो दिन मेरी ज़िंदगी का लाइफ चेंजिंग मोमेंट था। बस वहीं से मेरी एमपीपीएससी की जर्नी स्टार्ट होती है। मेरे हस्बैंड ने मुझे वो मौका दिया, मुझे परमिशन दी, लेकिन मेरे पास सिर्फ एक ही मौका था और उस एक मौके में मुझे अपने आप को साबित करना था। चूँकि मेरे पति ने मुझे तैयारी करने की अनुमति दी थी, तो अब मेरे ऊपर डबल रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि मुझे उनका भी मान रखना है, उनकी भी इज्जत बचानी है। मैं तैयारी में जुटी। सबसे बड़ी चुनौती थी कि घर का काम करते हुए मैं कैसे तैयारी करूंगी। मुझे तो पीएससी का पी भी नहीं पता था, लेकिन मैंने अपनी फ्रेंड्स के ज़रिए, अपने टीचर्स के ज़रिए एमपीपीएससी के बारे में जानना शुरू किया। इंटरनेट का मैंने सहारा लिया। स्टार्टिंग में मुझे कुछ क्लासेस के लिए भी जाना पड़ा था। मेरे हस्बैंड खुद मुझे गाड़ी पर बैठा करके लेकर जाते, वहीं पर उनका ऑफिस भी था। फिर मैं सिटी बस से घर वापस आती। अंधेरा होने के पहले मुझे अपने घर पर वापस आना पड़ता था और फिर घर की जिम्मेदारियां निभाना है, और जो रात का समय था उसमें मैं अपनी पढ़ाई करती थी। मेरी इस लगन और मेहनत को देखकर मेरे हस्बैंड भी मेरा बहुत सपोर्ट करते थे। चूँकि शादी को एक ही साल हुआ था, तो घर पे जो गेस्ट आते वो पूछते कि बहू रानी खुशखबरी कब सुना रही हो। मन में ऐसा लगता था कि अब क्या करूँगी, कैसे इनको जवाब दूंगी। पर मैंने ठान ली थी कि जीवन में कुछ तो करना है, और वो कहते हैं ना कि कुछ पाने के लिए कुछ त्याग करना पड़ता है, तो मैंने इस चीज़ का त्याग किया। मैं अपने कंफर्ट जोन से बाहर आई और मैंने तैयारी की। कई बार रोटी बेलते बेलते मैंने रिवीजन किया, कई बार अपनी फ्रेंड को फ़ोन कॉल पर लेकर उसको बोला कि यार मेरे हाथ थोड़े भिड़े हैं, मैं अभी सब्जी काट रही हूँ, तुम मुझे कुछ सुना दो तो मैं सुन भर लूँगी बस, ताकि मैं पिछड़ ना जाऊँ। रात को जब मैं पढ़ने के लिए बैठती तो मेरे हस्बैंड साथ में अपना लैपटॉप लेकर काम करने के लिए बैठ जाते और मुझे दिखाते कि हाँ मैं जग रहा हूँ, तू पढ़ ले, ताकि मुझे नींद ना आ जाए। तो इस तरीके से मैंने अपनी तैयारी की शुरुआत करी। 2018 में जब मैंने पहली बार प्रीलिम्स दी तब मेरा प्रीलिम्स क्वालिफाई नहीं हो पाया। मुझे बहुत बुरा लगा और मुझे सोचा, मैंने ये सोचा कि क्या मैं सही कर रही हूँ, ऐसा तो नहीं कि कहीं मैंने अपने लिए कांटों का ताज चुन लिया है।
मैं टूट चुकी थी अंदर से। लेकिन वो बोलते हैं ना कि जब ओखली में सिर दिया तो मूसल से क्या डरना। मैं हार मानने वाली तो इतनी आसानी से नहीं थी। 2018 में एमपीपीएससी का एक और एग्ज़ाम आया, मैंने उसकी मेंस क्लियर कर ली थी। उसका इंटरव्यू देने के लिए गई। जब इंटरव्यू का रिजल्ट आया तो बड़ा चौंकाने वाला था। फाइनल सिलेक्शन लिस्ट में मेरा नाम था, लेकिन नीचे वेटिंग लिस्ट में। मैं एक बार फिर से असफल हो गई। उस दिन मैं बहुत रोई, चीखी, चिल्लाई और मुझे ऐसा लगा कि मैं नालायक हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकती। मुझे ऐसा लगा कि अब मुझे अपनी तैयारी छोड़ देना चाहिए और जो एक हाउसवाइफ है वो केवल चौके और चूल्हे तक ही सीमित रह सकती है, शादी के बाद वो कुछ भी नहीं कर सकती, कुछ नहीं, अगर चाहे तो भी कुछ नहीं कर सकती। क्योंकि शादी के बाद महिलाओं की ज़िंदगी ऐसी हो जाती है कि वो अपनी जो जिम्मेदारियां हैं ना वो किसी दूसरे पर ढोल नहीं सकती। उन्हें घर में पूजा पाठ करनी है, खाना बनाना है, किसी को हैंडओवर नहीं कर सकती अपनी जिम्मेदारी। ये सारी जिम्मेदारियां मुझे निभानी भी थी और अपने कंफर्ट जोन से बाहर आकर एक्स्ट्रा टाइम निकालकर अपनी नींद मारकर मुझे पढ़ाई करनी थी। मैं इस फेज तक तो आ गई थी कि मैं मेंस निकाल सकती थी, लेकिन इंटरव्यू के लिए मेरे मन में बहुत नेगेटिविटी बन गई थी। लेकिन मैं गिरी और फिर एक बार उठ खड़ी हुई। इन सभी चीज़ों में मेरे हस्बैंड मुझे बहुत सपोर्ट करने लगे थे। हालांकि शुरुआत में उन्हें लगा कि ये क्या करने वाली है, क्या करना चाहती है, तो शुरुआत में उनका जो विश्वास था वो मुझ पर थोड़ा डगमगाया। लेकिन जब उन्होंने मुझ में वो ललक देखी, वो जुनून देखा, वो जज्बा देखा, तो बिल्कुल मेरे साथ चले और मेरे ऊपर कुछ भी बात आती तो वो ढाल की तरह सामने खड़े हो जाते और उसको अपने ऊपर ले लेते थे। फाइनली 2019 आ गया। मेरी शादी को पूरे 3 साल कंप्लीट हो चुके थे। फैमिली प्लान का प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। 2 एग्ज़ाम में क्वालिफाई नहीं कर पाई थी। चाहती तो मैं स्किप कर सकती थी, लेकिन मैंने मन में ये बात बिल्कुल ठान ली थी कि जब तक मैं पीएससी क्लियर नहीं कर लेती तब तक तो मैं अब इसको नहीं छोड़ूंगी, क्योंकि ऑलरेडी मैं इसमें अपना इतना समय दे चुकी थी और इस स्टेज पर आ गई थी कि अगर मैं अब क्विट करती तो मैं ना घर की रह जाती और ना घाट की। 2019 का मैंने प्रीलिम्स दिया, उस समय कोविड आ गया था और ये एग्ज़ाम 4 साल लंबी खिंचा गई। मैंने मेंस क्वालिफाई किया, मैं इंटरव्यू देने के लिए गई, लेकिन रिजल्ट आज भी मेरे हाथ में नहीं था। मुझे पता नहीं था कि मैं इस बार भी इंटरव्यू में सिलेक्ट होंगी या डिस्क्वालीफाई हो जाऊंगी। मन बहुत घबराया हुआ था, बहुत डर था कि लोग क्या बोलेंगे कि बार बार एग्ज़ाम देती है और बार बार फेल हो जाती है, शादी के इतने साल हो गए, फैमिली प्लान कब करोगी, क्या कर रही हो तुम, ऐसी बातें मुझे सुनने को मिलती थी।
लेकिन यही था कि अब मुझे अपनी इज्जत से ज़्यादा अपने पति का मान रखना था। मैंने हिम्मत नहीं हारी। 2019 की पूरी प्रोसेस अटक गई थी। इसी बीच 2020 का एग्ज़ाम आया, मैंने उसका प्री निकाला, उसका मेंस निकाला, उसका इंटरव्यू देने के लिए गई और 9 जून 2023 का समय था। आप सोचिए कितना लंबा टाइम पीरियड। 2017 से मैं तैयारी कर रही थी और फाइनल रिजल्ट 2023 में आता है। जिस दिन रिजल्ट आया था उस दिन मेरे हस्बैंड भी मेरे साथ नहीं थे, घर का कोई सदस्य नहीं था, मेरे हाथ में उस दिन तक भी कोई पद नहीं था। 2021 की एग्ज़ाम की भी मुझे देनी थी, मैं उसके लिए पागलों की तरह पढ़ रही थी। मन में बहुत सारे द्वंद्व थे कि यार बस पढ़ती जा रही हूँ, पढ़ती जा रही हूँ, हाथ में कुछ नहीं है। सब लोगों की बातें भी सुनना है, घर की जिम्मेदारियां भी निभाना है, कुछ भी काम ठीक से मैं कर नहीं पा रही थी। लेकिन वो एक फ़ोन कॉल आता है और उसमें मेरा दोस्त जिसके साथ मैं तैयारी करती थी वो मुझे फ़ोन करके बोलता है कि दीदी क्या कर रही हूँ। मैंने बोला भाई पढ़ रही हूँ, मेरी ज़िंदगी में तो पढ़ना ही है, वही कर रही हूँ। तो बोलता है दीदी अब मत पढ़ो। मैंने बोला क्यों ना पढ़ूँ? बोलते कि आप सिलेक्ट हो गई हो, पूरे एमपी में आपकी तीसरी रैंक लगी है और आप Deputy Collector बन गई हो। मुझे विश्वास नहीं हुआ, मेरे हाथ पैर कांप गए, मैं धूज गई। मुझे लगा कि वो मजाक कर रहा है। मैंने मोबाइल में जब खुद लिंक ओपन करना चाहिए तो मेरे हाथ इतने कांप रहे थे कि मुझसे लिंक भी ओपन नहीं हुई रिजल्ट की। मैंने उसी को बोला कि भाई तुम रिजल्ट भेजो व्हाट्सएप पे। मैंने जब देखा तो मैं इतनी रोई उस दिन, इतनी चीखी चिल्लाई, मुझे अपना जो पिछले सात सालों का संघर्ष 2017 से 2023 का, वो एक एक पल याद आ रहा था। और उस समय मैं इतनी असहाय और अकेली थी कि मेरी पीठ पर हाथ फेरने वाला भी कोई नहीं था। मेरे माता-पिता घर से बाहर गए हुए थे, मेरे हस्बैंड आउट ऑफ स्टेशन थे। मैंने अपना पूरा फ्रस्ट्रेशन उस दिन रो रो कर निकाला और मेरा हर एक जो घाव था वो उस खूबसूरत मल्लम से भर गया। जी हाँ, क्योंकि अब एक बहू, एक बहू Deputy Collector बनी थी और पूरे एमपी में रैंक लगेगी, ये तो मैंने कभी सोचा ही नहीं था। मुझे बस इतना भरोसा था कि कोई छोटी मोटी पोस्ट मिल जाएगी। वो दिन मेरी ज़िंदगी में एक लाइफ चेंजिंग मोमेंट साबित हुआ। मैंने अपने हस्बैंड को फ़ोन करके बताया, उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। वो मजबूर थे, आ नहीं सकते थे। दो दिन बाद वो इंदौर आए और मुझसे मिले।
उन्होंने मुझसे कहा कि सिम्मी, आप अपनी किताबों को रख दो। <laughs> मैंने बोला कि हाँ बिल्कुल, अब मैं हाथ जोड़कर अपनी सारी किताबें अपने एक तरफ रखती हूँ। हस्बैंड को फ़ोन लगाने के बाद मैंने अगला फ़ोन अपने ससुर जी को लगाया और उन्हें बताया कि पापा जी, आपकी बेटी Deputy Collector बन गई है। मेरे ससुर जी की मुझे उधर से आवाज़ आना ही बंद हो गई। बहुत देर बाद वो मुझे बोले कि बेटा, मतलब तुमने तो कमाल ही कर दिया, गर्व है तुम पर। हम सोचते थे कि तुमको पढ़ने की अनुमति दे या ना दे, पर आज तुमने तो सबके मुंह ही बंद कर दिए। उस समय मुझे सच में बहुत अंदर से रोना आ गया कि मैं ये कर पाई। मुझे विश्वास नहीं हुआ कि मैं ये कर पाई। मुझे ऐसा लग रहा था कि अभी भी ये सपना ही चल रहा है, क्योंकि वो जो क्रूशियल फेज़ था, जब मैंने तैयारी स्टार्ट करने की सोची थी, मैं करूँगी कि नहीं करूँगी, कैसे करूँगी, पास होंगी कि नहीं होंगी, लेकिन जब मैंने किया, एक लड़की, एक हाउसवाइफ, एक बहू इतनी बड़ी एग्ज़ाम में पूरे प्रदेश में टॉप कर रही है, ये मेरे लिए सच में बहुत बड़ी बात थी। उस रात को मैं सोई नहीं। रात के मैंने बारह बजते देखे, चार बजते देखे, छः बजते देखे, मुझे पूरी रात नींद नहीं आई। लेकिन कर तो मैंने लिया था। मुझे अंदर से बहुत खुशी हो रही थी और ख़ास करके मैं अपने हस्बैंड से मिलना चाह रही थी, क्योंकि वो उस समय वहाँ पे नहीं थे। और जब हम सब आपस में मिले तो हम लोगों ने इस सक्सेस को बहुत अच्छे से सेलिब्रेट किया। मेरे माता-पिता भी बहुत खुश थे, खास करके मेरे पिताजी, उनकी खुशी का ठिकाना नहीं था। और मेरी मम्मी, जिन्होंने मुझे ये प्रेरणा दी थी, जिनकी वजह से मैं सोच पाई थी कि मुझे एक अधिकारी बनना है, उनके सपनों को मैंने साकार कर दिया था। तो मैं अपने अंदर से, अपने आप से बहुत लकी फील कर रही थी। मेरी ये स्टोरी का जो अंत है वो इतना खूबसूरत था कि इसने मेरे सारे जख्मों को भर दिया था और मेरे परिवार ने मेरे सारे गुनाह माफ़ कर दिए थे। मैंने कई कई अपनी जिम्मेदारियों से पढ़ाई के लिए जो थोड़ी बहुत कंजूसी की थी, उस सभी को मेरी सासू माँ ने भी माफ़ कर दिया था और अब हमारा पूरा परिवार बहुत खुश है। इस बात से मैं आप सभी को बस यही मैसेज देना चाह रही हूँ कि एक लड़की, एक स्त्री अगर शादी कर लेती है तो वो उसके जीवन का अंत नहीं होता है। अगर उसको प्रॉपर एटमॉस्फेयर मिले, प्रॉपर माहौल मिले, तो वो बहुत कुछ कर सकती है। क्योंकि कहा जाता है ना कि एक सफल महिला के पीछे एक सफल पुरुष का हाथ होता है। मेरी सक्सेस के पीछे मेरे हस्बैंड ने बहुत बलिदान दिए और आज ये मैं अपनी सफलता उन्हीं को समर्पित करती हूँ।
तो बस मैं यही बात अंत में कहना चाहूँगी कि अगर आपके घर में भी बहू है, बेटी है, तो आप उनमें कोई भी भेदभाव ना करें। जैसे आप अपनी बेटी को पढ़ाते हैं, अगर आपकी बहू भी पढ़ना चाहती है और जीवन में कुछ करना चाहती है तो आप उसे भी उतना ही सपोर्ट करें जितना आप आपकी बेटी को करते हैं। फिर देखिए कि वो क्या करती है, वो मेरी तरह Deputy Collector भी बन सकती है। हाँ, बस इसी के साथ आप सभी को नमस्कार करती हूँ। धन्यवाद।
एक ऐसा कोर्स जो घर बैठे आपको स्किल्स भी सिखाए और जॉब भी दिलाए। Josh Talks Jobs for Women course के साथ इट इज पॉसिबल. करिए अपने करियर की नई शुरुआत जोश टॉक्स के साथ। ज्यादा जानकारी के लिए click on the link in description.